देखिए, अभी की जो वीडियो होने वाली है ना, इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने मिलेंगी। बेसिकली एक इंटरव्यू फॉर्मेट बुक वीडियो है, जिसमें मैंने एक इंटरव्यू के थ्रू आपको क्लियरली समझाने की कोशिश की है कि करंट मार्केट सिनारियो में जब इतना कॉम्प्लेक्स सिनारियो होके रखा है तो कैसे आप चीज़ों को डील कर सकते हैं, कि किस तरीके से आप ये देख सकते हैं कि ओके ठीक है, आगे चल के हम किस तरीके से मार्केट को अप्रोच करें। बिकॉज देखिए क्या है, मैक्सिमम लोग ऑप्शन बायर्स हैं, तो ऑप्शन बायर्स को भी क्या डिसिप्लिन जो मेंटेन करना पड़ता है वो करना पड़ता है कंसिस्टेंटली। तो ये जो चूंकि हम कंसिस्टेंटली डिसिप्लिन मेंटेन कर पाएंगे, उसके कारण कोशिश हम कर सकते हैं कि हमारा जो करंट अभी चल रहा है कंडीशन, उससे थोड़ा सा हम बेटर हो जाए। तो चलिए इस वीडियो को ढंग से डिटेल में सुनिएगा, इसमें आपको सीखने क्या क्या मिलेगा। इसमें आपको सीखने मिलेगा कि किस तरीके से ट्रेडिंग डिसीजन जब हम ले रहे होंगे तो हम क्या-क्या चीज़ें देखेंगे एंड क्या-क्या ट्रेडिंग डिसीजन लेंगे। पीसीआर कैसे कैलकुलेट होते हैं वो आपको समझने को मिलेगा। पीसीआर को यूज करके हम जजमेंट कैसे लेंगे ये हम समझने की कोशिश करेंगे। प्लस ये देखने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से हम आगे आने वाले टाइम में मार्केट का अप्रोच अपना रखें, सो दैट क्या हो कि हमारा जो ट्रेडिंग का जर्नी है थोड़ा सा बेटर हो पाए, जो ऑलरेडी जैसा चल रहा है उससे और बेटर हो पाए, काफ़ी हद तक इंप्रूवमेंट होने की कोशिश की जाएगी एंड होपफुली आपको सीखने काफ़ी कुछ मिलेगा। तो चलिए हम लोग डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। अब मैं सीधा आपको इंटरव्यू वाले विंडो पे लेके चलता हूँ।
सारे व्यूअर्स को वेलकम। हम लोग आज अपने साथ डिस्कशन करेंगे कि आज का जो कॉम्प्लेक्स सिनारियो हो गया है ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए, जो लास्ट दो तीन साल में जितना इजी था मार्केट, आज के डेट में मार्केट उतना इजी रहा नहीं है। तो आज के डेट में ऐसा हो गया है कि इलेक्शंस का भी टाइम है, वॉलेटिलिटी भी है एंड प्रीमियम्स उस लेवल पे रह नहीं रहे हैं। कॉल खरीदिए आप या पुट खरीदिए, एट द एंड आपका दिन अच्छा नहीं बीत रहा है। सेलर्स थोड़े बहुत कमा भी पा रहे हैं बट एक दो स्पाइक ऐसे आते हैं कि उनका कहानी वहीं खत्म हो जाता है। तो ये सब चीज़ों को हम कैसे लाइव मार्केट में जज कर सकते हैं, कैसे लाइव मार्केट में इन चीज़ों को डील कर सकते हैं, इसके लिए अभी हम लोग डिस्कस करेंगे नितिन जी के संग। नितिन जी का अराउंड ट्वेंटी इयर्स प्लस का एक्सपीरियंस है और ये भी फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। तो प्लस ये एसएमसी ग्लोबल के संग ऑलमोस्ट फिफ्टीन ईयर्स एसोसिएटेड हैं एंड आप ये नोन फेस हैं, हर चैनल पे इन्होंने इनको आपने देखा ही होगा। तो ऑलमोस्ट हर बिजनेस चैनल के ये पैनलिस्ट हैं एंड इनके बारे में ज़्यादा डिटेल बताने से अच्छा है कि हम इनको सुने, बिकॉज इनका भी फोकस यही है कि हम लोग नॉलेज आपस में डिस्कस करें एंड उसी को हम आगे बढ़ाएं। तो Nitin ji welcome and thanks अपना टाइम देने के लिए हमारे व्यूअर्स के लिए, सो दैट हमारे व्यूअर्स भी कुछ चीज़ें सीख पाएँ। तो मैं पहले बस एक चीज़ कहना चाहूँगा, जैसे आपने तो जब से ऑप्शंस आए हैं तब से आपने ट्रेडिंग की है, हम तो बहुत बाद में आए बट आपने तब से ट्रेडिंग की, तब की ट्रेडिंग और आज की ट्रेडिंग में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी चीज़ें बदल चुकी हैं और आज तो काफ़ी डिफिकल्ट हो गया है। तो इस सिचुएशन में आपने क्या-क्या चीज़ें चेंज की या अपने क्लाइंट्स को क्या-क्या चीज़ें चेंज करने को सजेस्ट करी है आपने?
पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद मनीष जी, आज आपने मुझे अपने चैनल पे इनवाइट किया और आज हम लोग कुछ ऑप्शन रिलेटेड के चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और जैसे अभी का मार्केट सिनेरियो है, मार्केट में हम देख रहे हैं कि अपॉर्चुनिटीज़ भी काफ़ी है बट चैलेंजेस भी काफ़ी हैं, बट इस चैलेंजेस में हमें अपॉर्चुनिटीज़ को निकालनी है। और मुझे ऐसा लगता है कि चैलेंजेस से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है और उसके लिए अगर हम कुछ ट्रिक्स वगैरह यूज़ करें तो हम प्रॉफिट बना सकते हैं ऑप्शन में। जैसे आपने पूछा कि आ, मैं ऑप्शंस में 2004-2005 से Option Trading कर रहा हूँ और ऑप्शन उस समय बस नई नई थी और उस समय मंथली एक्सपायरीज हुआ करती थी, वीकली एक्सपायरीज तो लास्ट तीन चार सालों में आई है। और मंथली एक्सपायरी में क्या होता था कि पूरे मंथ कॉन्ट्रैक्ट चलते थे और इस तरीके से उस समय वोलेटिलिटी नहीं होती थी ऑप्शंस में और ऑप्शंस के प्रीमियम भी इस तरीके से डीके नहीं होते थे। अभी हम लोग देख रहे हैं कि ऑप्शंस का प्रीमियम बहुत फास्ट मूव होता है, यानी अगर आप सही हैं तो बहुत जल्दी पैसे बना पाते हैं और अगर आप गलत हैं तो बहुत जल्दी पैसों का नुकसान भी हो जाता है। तो Option Trading आज के दिन में काफ़ी स्मार्ट हो गई है, यानी आपको बहुत स्मार्ट होना पड़ेगा, आपको बहुत क्विक होना पड़ेगा, यानी डिसीजन आपकी फास्ट होनी पड़ेगी। प्लस अभी और पहले में क्या फ़र्क है कि अभी हमें प्रॉफिट फटाफट बुक करना पड़ता है। पहले क्या था कि आप उसे आराम से तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन कैरी फॉरवर्ड करते थे और कैरी फॉरवर्ड में अच्छा पैसा मिलता था क्योंकि पूरे मंथ पूरे मंथ की एक्सपायरी होती थी। अभी तो गेम ही आपको चार पाँच दिन का है और पाँच दिन में अगर एक आध दो दिन छुट्टी भी पड़ गई तो और वो मुश्किल हो जाती है क्योंकि वो टाइम वैल्यू डिके का बहुत बड़ा रिस्क हो गया है।
जी। जी
बट इसमें अपॉर्चुनिटीज भी बहुत है क्योंकि प्रीमियम्स फ्लक्चुएट बहुत तेजी से करते हैं। कई बार क्या होता है कि आपको जैसे BankNifty है तो BankNifty की पचास रुपए की कॉल ऑप्शन आपको सेम डे तीन सौ रुपए की भी बिक सकती है जो मंथली एक्सपायरीज में नहीं होते थे। उसका रीजन है कि डेल्टा बहुत तेजी से मूव होता है। जब आपकी मंथली एक्सपायरी होती थी तो डेल्टा पॉइंट फाइव होता था एट द मनी का और वो धीरे धीरे इन द मनी आती थी। अभी हम देख रहे हैं कि इन द मनी तुरंत आती है तो प्रीमियम्स बहुत तेजी से मूव करते हैं। तो मेरे हिसाब से अभी मैं अपॉर्चुनिटीज बहुत ज़्यादा है कंपेयर टू पहले क्या ऑप्शंस थी, मंथली ऑप्शंस थी, और अभी क्या है वीकली एक्सपायरीज, हर दिन हमारे पास एक्सपायरी है तो अपॉर्चुनिटीज बहुत है। कुछ ट्रिक्स इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जिसको समझ के इस चैलेंज को हम अपॉर्चुनिटीज में बदल सकते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि इन चीज़ों को जिसके बारे में अभी डिस्कस करेंगे अगर आप प्रॉपरली यूज़ करें तो आप बिल्कुल मुनाफा कमा सकते हैं, प्रॉफिट कमा सकते हैं।
जी सर। तो सर जैसा अभी आपने बताया है कि सर वो पचास का ऑप्शन तीन सौ आराम से जा सकता है, बट ये कैसे समझे कि सर वो कॉल का जाएगा या पुट का जाएगा?
देखिए बहुत वैलिड आंसर है।
उसकी डायरेक्शन जज करना।
देखिए एक तो ये जो डायरेक्शन जज करना है इसे हम लोग कॉम्प्लेक्स बना देते हैं, बट इसे कुछ सिंपल ट्रिक से यूज़ करें। और एक ट्रिक मैंने फाइंड आउट की है और मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ लास्ट चार पाँच सालों से, और मैं अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से आपको बता सकता हूँ कि आप अगर इस सिंपल ट्रिक को यूज़ करें तो आपकी एक्यूरेसी कम से कम 65 टू 70 परसेंट आएगी। यानी आप कम से कम ये तो जरूर पकड़ लेंगे कि मार्केट का ओवरऑल डायरेक्शन क्या है, किधर जाएगा। जैसे आपका क्वेश्चन ये था कि कॉल ले या पुट ले, यानी पचास रुपए वाली कौन सी पुट ऊपर जाएगी या कॉल ऊपर जाएगी, तो उसके लिए ऑप्शन चेन का डेटा आपको यूज करना होगा।
जी
चार्टिंग और टेक्निकल एनालिसिस अपने आप में बहुत ही बढ़िया चीज है, बट अगर आप उसके साथ ऑप्शंस के डेटा को और ऑप्शन चेन को अगर आप इम्प्लीमेंट कर दें, उसे उसमें यूज कर लें, तो आपकी एक्यूरेसी और काफी हद तक बढ़ जाती है। कई बार क्या होता है, चार्ट्स में पैटर्न्स चेंज हो जाते हैं, यानी ग्रीन कैंडल बन रही है, ग्रीन कैंडल बन रही है, बट वो अचानक से रिवर्सल्स आ जाते हैं और उसमें हमें नुकसान हो जाता है। बट अगर आप उसके साथ पीसीआर के डेटा को देखने लग जाएंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि जो ग्रीन कैंडल बन रही है वो कितनी वैलिड है या कितनी इनवैलिड है। और उसे मैं डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए आपको डेटा में लेके चलता हूं कि कैसे देखना चाहिए, पुट कॉल रेशियो क्या होता है, क्या इसे किस तरीके से हम इसे स्टडी करेंगे।
जी। जी सर।
जैसे देखिए, मैंने अभी आपके सामने Nifty की ऑप्शन चेन का डेटा खुला खोला है और ऑप्शन चेन का नाम सुन के आप ऐसा मत सोचिएगा कि ये बहुत कॉम्प्लेक्स चीज कुछ मैंने खोल दी, क्योंकि ऑप्शन चेन में हमें देखना केवल कुछ स्ट्राइक्स ही है और कैसे हमें जज करना है इसमें मैं आपको एक बड़ी सिंपल सी ट्रिक देने की कोशिश करता हूँ।
जी।
जैसे मान लीजिए मार्केट सवा नौ बजे खुलती है। अब सवा नौ बजे मार्केट खुली तो ये जो ट्रिक काम करेगी आपको ये दस साढ़े दस के बाद काम करेगी।
जी।
अगर आप इसे सवा नौ बजे इंप्लीमेंट करेंगे तो इसकी एक्यूरेसी नहीं आएगी। तो एक तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसे ऑब्जर्व करना है और सवा नौ बजे के खुलने के बाद साढ़े दस बजे तक हमें डेटा को ऑब्जर्व करना है कि किस तरीके से ये ऑप्शंस के डेटा बन रहे हैं।
ओके।
अब दस साढ़े दस साढ़े दस बजे के आसपास साढ़े दस बजे के आसपास आप ये नोट कीजिए कि मार्केट का स्पॉट लेवल क्या है। सपोज कीजिए मार्केट का स्पॉट लेवल उस समय बाईस हजार सात सौ है फॉर एग्जाम्पल, यानी साढ़े दस बजे सवा नौ बजे मार्केट खुली, आप फर्ज कीजिए बाईस हजार छह सौ पचास पे स्पॉट पे, और साढ़े दस बजे मार्केट है बाईस हजार सात सौ, यानी बाईस सात सौ का लेवल आपने लॉक कर दिया साढ़े दस बजे।
जी। जी।
और आपको कॉल या पुट लेनी है at the money spot level से, ना कि फ्यूचर लेवल से।
जी।
सपोज कीजिए फ्यूचर बाईस आठ सौ चल रहा है और स्पॉट लेवल बाईस सात सौ चल रहा है, तो कई ट्रेडर्स के मन में सवाल होता है कि हमें कौन सी स्ट्राइक लेनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं क्लेरिफाई कर दूं कि हमेशा आपको ट्रेडिंग स्पॉट लेवल के आसपास की जो स्ट्राइक है उसमें ट्रेडिंग करनी चाहिए, ना कि फ्यूचर लेवल पे, क्योंकि फ्यूचर में प्रीमियम होता है और प्रीमियम होने के कारण वो टाइम वैल्यू ज्यादा होती है ऑप्शंस में भी।
स्पॉट लेवल के जी जी।
ठीक है, तो यहाँ पे एक तो पॉइंट ये हो गया कि हमें, एक मिनट, हाँ, एक तो ये पॉइंट हो गया कि हमें एट द मनी में काम करना है, और एट द मनी में जैसे बाईस सात सौ सपोज एट द मनी है बाईस सात सौ, तो बाईस सात सौ की कॉल और पुट, इन दोनों को हमें देखना है कि इन दोनों के कॉल पुट का ओपन इंटरेस्ट किस तरीके से मार्केट में बिहेव कर रहा है, चेंज इन ओपन इंटरेस्ट।
जी। जी।
यानी कि सपोज कीजिए, जैसे मैं आज का एग्जांपल ले रहा हूं, ये बाईस सात सौ है और बाईस सात सौ का चेंज इन ओपन इंटरेस्ट, ये बाईस सात सौ का चेंज इन ओपन इंटरेस्ट कितना दिख रहा है हमें, सैंतालीस लाख दिख रहा है, और बाईस और बाईस सात सौ की पुट, ये पुट साइड है, ये इधर दिस इज अ पुट और ये कॉल है, करेक्ट।
पैंतालीस लाख जी जी जी। जी।
तो कॉल साइड में हम देख रहे हैं फोर्टी सेवन लाख है और पुट साइड में हम कितना देख रहे हैं, चौदह लाख है, चौदह लाख।
चौदह लाख ऑलमोस्ट। हाँ।
तो हमें एकदम बहुत सिंपल ट्रिक दे रहा हूं, बहुत ही सिंपल। हमें जो at the money spot level है साढ़े दस बजे, उसमें देखना है कि इम्बैलेंस किधर है, किधर ज्यादा चेंज इन ओपन इंटरेस्ट हो रहा है, करेक्ट।
जी।
यानी कि चेंज इन ओपन इंटरेस्ट किधर ज्यादा हमें दिखाई दे रहा है, कॉल साइड में ज्यादा दिखाई दे रहा है,
जी, कॉल में राइटिंग ज़्यादा है। जी
कॉल पे ओपन इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है और पुट पे डेवलप कम हो रहा है।
जी जी।
पुट पे 48% है और कॉल पे कितना है, 103% है।
एक सौ तीन परसेंट।
इसका मतलब बड़ा सिंपल है, हमें इस दिन कॉल ऑप्शन में ट्रेड नहीं करना है, हमें पुट ऑप्शन में ट्रेड करना है।
जी।
यानी जो आपका सवाल था कि कॉल बढ़ेगी या पुट बढ़ेगी, तो इससे वो आंसर ये आता है कि इस समय हमें कॉल ऑप्शन को नहीं ट्रेड करना है और पुट ऑप्शन में ट्रेड करना है, करेक्ट।
हाँ। जी, फिर भी की पुट ऑप्शन है, फिर भी कुछ चांस बनेगा, कॉल में शायद चांस ना ही बने।
हाँ हाँ, कॉल में सपोज अगर आपने लिया होता तो ये बाईस सात सौ की कॉल एक समय में करीब सौ रुपए के आसपास थी, जिसकी क्लोजिंग 41 हुई है।
जी।
और ये जो पुट ऑप्शन है ये उतनी नहीं बढ़ी आज, बट फिर भी इसमें दस बीस रुपए हमें आज मिल गए, कुछ आए हैं।
हाँ, कुछ आए हैं गए नहीं। जी।
तो बेसिकली आपको ये ध्यान देना है सबसे ज्यादा सिंपल, एकदम बहुत सिंपल, सिंप्लीफाई करने की मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपको सवा नौ बजे मार्केट खुली, साढ़े दस बजे तक आपको मार्केट को ऑब्जर्व करना है, साढ़े दस बजे आपको स्पॉट लेवल नोट करना है, जो भी स्पॉट लेवल है उसके आसपास की जो स्ट्राइक है उस स्ट्राइक की change in open interest calls का देख लीजिए, change in open interest puts का देख लीजिए, दोनों में जिसमें ज्यादा है उसको हमें नहीं ट्रेड करना है, जिसमें कम है उसमें ट्रेड करना है। अब, अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि कम और ज्यादा का भी फर्क हो सकता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम 103% देख रहे हैं, ये 48% देख रहे हैं। हो सकता है यहाँ पे एक सौ सौ परसेंट है और यहाँ पे भी 100% है। अगर ऐसा सिनेरियो है तो हमें कुछ भी नहीं ट्रेड करना है, ना कॉल लेना है ना पुट लेना है।
जी।
This is a scenario of balance market. तो इस सिनेरियो में हमें कुछ भी ट्रेड नहीं करना है।
बैलेंस मार्केट।
बट सपोज कीजिए यहाँ पे जो हम 100 देख रहे हैं, ये 100% की जगह यहाँ पे अगर 75% है और इस लेवल पे हमें 200% दिख रहा है, तो हमें क्या ट्रेड करना है, कॉल साइड ट्रेड करना है, क्योंकि इम्बैलेंस है।
सब कॉल साइड में जाए।
This is the imbalance.
जी।
अब इसी इम्बैलेंस को आप पीसीआर के टर्म्स में पुट कॉल रेशियो निकाल सकते हैं। पीसीआर जिसे हम बोलते हैं, PCR is equal to put का change in open interest divided by call का change in open interest is equal to आपका पीसीआर निकल जाता है, ठीक है।
ji.
और पीसीआर 1 से ऊपर होने का मतलब हो गया कि इम्बैलेंस टुवर्ड्स पुट, यानी पुट में ज्यादा होगा क्योंकि आपको पुट डिवाइडेड बाय कॉल कर रहे हैं, तो अगर पुट में वैल्यू ज्यादा होगी तो 1 से ज्यादा आ जाएगी वैल्यू पीसीआर की।
जी। जी।
तो ये बेसिकली सिंप्लीफाई करके आपको इतना ही देखना है कि एट द मनी कॉल या एट द मनी पुट किधर चेंज इन ओपन इंटरेस्ट ज्यादा हो रहा है और उसके हिसाब से आपको ट्रेड इनिशिएट करना है। तो ये तो एक, एक, अ, अ, आपने एक रूल ये फॉलो कर लिया। अब इसमें और, और थोड़ा सा और मैं एडवांस तरीके से आपको और एडवांस आपको अगर रिसर्च करनी है तो उसमें इसे क्या करना चाहिए हमें। अब एट द मनी हो गई मेरी ये 700, क्लियर।
जी।
इसमें एक स्ट्राइक और ऐड कर दीजिए आप बाईस सात सौ पचास, और एक नीचे वाली ऐड कर दीजिए बाईस छह सौ पचास, क्लियर मनीष जी?
जी।
पुट में भी हम ये तीन स्ट्राइक ले लें, यानी इस तीन स्ट्राइक्स का एक कॉम्बो बना लिया हमने, ये तीन स्ट्राइक्स का एक कॉम्बो इधर बना लिया और एक तीन स्ट्राइक्स का ये कॉम्बो बना दिया, करेक्ट।
हाँ, एक एक, एक एक बार। जी।
अब इस तीनों स्ट्राइक्स का सम करते हैं चेंज इन ओपन इंटरेस्ट, तो कितना आ रहा है मेरे पास, चालीस, चाल, ये हो गया चालीस लाख, ये हो गया सैंतालीस लाख और ये हो गया तेरह लाख, तो चालीस चालीस अस्सी सतासी और तेरह करीब एक करोड़ के आसपास आ गया, एक करोड़ इधर आ गया, ठीक है।
सैतालीस लाख। जी। सर एक करोड़ ऑलमोस्ट। जी।
और इधर भी हम कॉम्बो को सम करते हैं तो ये छह लाख चौदह छह बीस और करीब छब्बीस लाख हुआ, छब्बीस लाख हुआ।
छब्बीस लाख है सर। जी।
अब एक करोड़, अब इसका आप इम्बैलेंस रेशियो निकाल लो, पीसीआर निकाल लो, छब्बीस लाख पुट हो गई है, छब्बीस लाख पुट है और कॉल कितनी है एक करोड़, तो आपका पीसीआर कितना आएगा, बहुत लो आएगा, zero point zero point two के आसपास आएगा, ठीक है।
हाँ। एक करोड़। Zero point two six. जी।
ये बहुत बड़ा इम्बैलेंस आप देख रहे हैं, एक करोड़ इधर है, एक करोड़ लोग ट्रेडर्स कॉल में है और केवल छब्बीस लाख पुट में है।
हाँ।
तो इसको देख के जब हमें ऐसा सिनेरियो है तो हमें कॉल को बिल्कुल भी नहीं छूना है, हमें पुट को छूना है।
जी।
और ये जो ट्रेडिंग, अ, ट्रिक है ये हम हर दिन यूज करते हैं और इसकी एक्यूरेसी आप ये मान के चलो आपको कम से कम सत्तर परसेंट लाइव मार्केट में मिलेगी। और इस चीज को आप हर दिन प्रैक्टिस कर सकते हैं। इवन ये इतनी सिंपल है कि जिस दिन आप जब भी ये वीडियो देख रहे हैं उसके अगले दिन से या उसी दिन से जब आप वीडियो देखते हैं उसी दिन से आप इसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। और ये सीखने में भी आसान, करने में भी आसान और डिसीजन लेने में भी आसान है।
जी सर ने ये जो बात बोली ना कि ये कुछ कुछ चीजें होती हैं ऑप्शंस में ऐसी जो आप जिस दिन से सीखे अगले दिन से अप्लाई इसलिए कर सकते हैं क्योंकि वो फंडामेंटल रूल्स हैं, वो चेंज नहीं होंगे। तो जैसे पीसीआर हो गया, डेटा हो गया, ये फंडामेंटल रूल है कि कॉल राइटिंग जिधर ज्यादा है, पुट राइटिंग किधर कम है, ये सब फंडामेंटल रूल्स हैं। ये आपको बताएंगे कि मार्केट में सपोर्ट राइटिंग ज्यादा हो रही है या, अ, रेजिस्टेंस राइटिंग ज्यादा हो रही है। प्लस सर ने एक चीज और अच्छी बात बोली अभी कि ये जो हम डिसीजन ले रहे हैं, ये डिसीजन हम ले रहे हैं अराउंड टेन थर्टी। तो होता क्या है कि कितने लोग नौ पंद्रह पे ट्रेड लेने के लिए रेडी हो जाते हैं। मार्केट अगर सेम लेवल पे भी है तो नौ पंद्रह पे जो प्रीमियम रहेगा उसका ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट ही प्रीमियम रहता है एट टेन थर्टी। तो जो ऑप्शन बायर्स हैं उनके प्रीमियम डीके एटलीस्ट नहीं होते हैं उससे, क्योंकि टेन थर्टी तक फोर्टी परसेंट प्रीमियम एक्सपायरी दिन तो एटलीस्ट वाइप आउट हो ही जाता है। तो ये एक चीज एडवांटेज रहेगा हमेशा आपके पास कि अगर आप इसको जज करें एंड सही टाइम पे कर पाए ये नहीं कि मार्केट खुला तो हमको ट्रेड ही लेना है, एनालाइज करिए। एंड जैसा सर ने बताया अभी कि अगर दिख रहा है कि भाई दोनों साइड ऑलमोस्ट इक्वल राइटिंग है तो उस दिन ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि ट्रेड करना नहीं करना है, करना दोनों एक जजमेंट ही है। हम कॉल लें या पुट लें या कुछ नहीं लें, तीनों ट्रेड है। जी सर।
देखिए, और मनीष जी, ये one of the simplest trick है।
जी।
और इसमें क्या है, खास बात क्या है कि ये Nifty पे भी काम करती है, BankNifty पे भी काम करती है, फिन Nifty पे भी काम करेगी, मिड कैप पे भी काम करेगी, यानी कोई भी ऐसा प्रोडक्ट जिसकी वीकली एक्सपायरी है उस पर काम करेगी। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा, viewer के मन में, कि क्या ये स्टॉक्स पे काम करती है, क्योंकि कई लोग रिलायंस, इन्फोसिस, टीसीएस इन सब में काम करते हैं। तो इसका मेरा आंसर है कि स्टॉक्स पे ये काम करती है, बट रिलेटिवली इसकी एक्यूरेसी इंडेक्स के कंपैरिजन में कम है। सपोज कीजिए आप रिलायंस की कॉल ऑप्शन लेना चाहते हैं और रिलायंस का भाव फॉर एग्जांपल तीन हजार के आसपास है, अट्ठाईस सौ, उनतीस सौ, तीन हजार, तो एट द मनी की कॉल एंड पुट दोनों में आप देख लो कि किधर ज्यादा है, और इस, इस कॉन्सेप्ट के अगेंस्ट कम से कम आप ट्रेड मत लीजिए।
जी। जी। हाँ।
यानी कि रिलायंस में जैसे सपोज कीजिए मैंने बोला कि Nifty में इसकी एक्यूरेसी 65-70% है, तो हो सकता है आपको रिलायंस में 50% ही एक्यूरेसी मिलेगी, बट कम से कम आपको 50% तो वहां पे मिल रही है।
जी।
और उसका एक रीजन ये है कि वो मंथली एक्सपायरी है, उसका अलग ही कॉन्सेप्ट होता है, वो पूरे मंथ के एंड में एक्सपायरी होती है, इसलिए एक्यूरेसी उसकी 70% से कम होकर के 50% है। बट ये जरूर है कि 10 में से 5 बार हमें गाइडेंस मिल जाती है कि हम जो कॉल ऑप्शन ले रहे हैं वो सही ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं।
जी।
यानी आज के दिन में अंधेरे में तीर चलाने से तो बेहतर है कि हम एक थ्रू काम करें और हमारी 50% तो प्रोबेबिलिटी बन जाती है कि हम सही होंगे।
एटलीस्ट गाइडेंस सही है। जी जी जी। और वो भी सर जैसे इस हमारा ये वीकली एक्सपायरी में काम कर रहा है तो वो भी लास्ट के दस दिन अच्छा काम करेगा।
हाँ हाँ, ये बिल्कुल बहुत अच्छा आपने पॉइंट रेज किया कि लास्ट के लास्ट के आठ दस दिन काम करते हैं, बट ऑप्शंस, बट क्या है कि जो स्टॉक ऑप्शंस होते हैं ना, उसमें कवर्ड कॉल राइटिंग की स्ट्रेटजी बहुत ज्यादा की जाती है।
हाँ, ये स्टॉक में वो लास्ट दस दिन।
म्यूचुअल फंड के थ्रू भी कॉल राइटिंग होती है अपने पोर्टफोलियो को करने के लिए, बड़े इन्वेस्टर्स भी होते हैं, तो उसमें ऑल टुगेदर गेम अलग है, उसमें कई बार इन्वेस्टर्स और हेजर्स ज्यादा होते हैं।
हाँ। बड़े इन्वेस्टर्स भी करते हैं। जी सर। जी।
और जो ऑप्शंस हैं इसमें हेजर नहीं है, इसमें इंडेक्स ऑप्शंस में ट्रेडर्स ही ट्रेडर्स हैं, चाहे आप Nifty हो, BankNifty हो, फिन Nifty हो।
ट्रेडर्स जी।
तो यहाँ पे इसलिए कॉन्सेप्ट ज्यादा काम करता है क्योंकि यहाँ पे ट्रेडर्स एंड स्पेकुलेटर्स ज्यादा हैं, वहाँ पे हेजर्स ज्यादा हैं, इसलिए फर्क है।
जी। जी।
ठीक है, तो ये, ये सिंपल कॉन्सेप्ट है और इसे आप यूज करें साढ़े दस ग्यारह के बाद। और इसमें एक दो पॉइंट और हैं कि जैसे मान लीजिए आपने पुट ऑप्शन लिया, जैसे आज के डेटा के हिसाब से हमें पुट है, तो जब भी आपको 25-30 पॉइंट मिलता है ना, 25 से 35 पॉइंट मिले तो आप प्रॉफिट बुक कर लो। यानी कि अगर आप एक लॉट ले रहे हैं या जो भी लॉट ले रहे हैं तो 25 30 35 पॉइंट पे आप प्रॉफिट बुक कर लो। जनरली जो ट्रेडर्स होते हैं वो तो 20-25 पॉइंट में भाग जाते हैं ऑप्शंस में, अगर आप Nifty में कर रहे हैं, और BankNifty में 40-50 पॉइंट मिल गए तो बहुत हैं। तो बट इस, इस मेथड में आपको पैंतीस, तीस, पैंतीस पॉइंट मिल जाएंगे। अब आपके मन में सवाल आएगा स्टॉप लॉस हमें क्या रखना चाहिए, तो स्टॉप लॉस आपको रखना चाहिए जहां से आप बाइंग कर रहे हो वहां से 25-30 पॉइंट का ही।
जी।
अब एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एंट्री कहाँ लेनी चाहिए, क्योंकि अब आपने डायरेक्शन तो फाइंड कर लिया है कि मार्केट में पुट लेना है, बट एंट्री ही सबसे रेलेवेंट है कि एंट्री हमें कहाँ पे लेनी चाहिए, करेक्ट।
जी। जी। जी।
तो एंट्री के लिए आप यूज कर कीजिए मार्केट की जो एवरेज, सपोज कीजिए एवरेज तो आपको फ्यूचर की मिलेगी, स्पॉट तो ट्रेड होता नहीं है, तो स्पॉट की कोई एवरेज तो होगी नहीं आपको।
जी।
तो जैसे मान लीजिए फ्यूचर है, ठीक है, अब मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, फ्यूचर की ट्रेडिंग हो रही है, मान के चलिए अब बाईस हजार सात सौ फॉर एग्जाम्पल फ्यूचर, बाईस सात सौ पचास फ्यूचर चल रहा है, और मार्केट में साढ़े दस बजे तक ट्रेडिंग हुई होगी भाई, सवा नौ बजे खुली तो हर लेवल पे ट्रेड हुआ होगा।
जी। जी। जी।
तो मार्केट की जो एवरेज आ रही होगी वो मान लीजिए आप आ रही है बाईस हजार सात सौ बत्तीस की एवरेज आ रही है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है।
हाँ। जी।
तो यानी कि फ्यूचर पचास पे ट्रेड हो रहा है, एवरेज बत्तीस पे आ रही है, यानी अट्ठारह पॉइंट हम एवरेज से अभी ऊपर ट्रेड कर रहे हैं।
ऊपर ट्रेड कर रहे हैं।
तो मेरा यहाँ पे आ, आपके लिए ये होगा कि एवरेज के जितना नजदीक आप एंट्री कर पाए, यानी बाईस हजार सात सौ बत्तीस अगर मेरी एवरेज है तो इसके आसपास अगर हम एंट्री कर पाए तो मेरे लिए वो सेफेस्ट एंट्री पॉइंट होगा। अगर मुझे पुट लेना है तो यहाँ पे मैं पुट लूंगा, और अगर मुझे कॉल लेना है तो भी अगर सिग्नल तो हम पकड़ेंगे इससे, ये डेटा से कि कॉल लेना है कि पुट लेना है, ठीक है।
जी। जी।
ये हो गया पॉइंट नंबर वन। और पॉइंट नंबर टू हो गया कि एंट्री कहाँ करेंगे, तो एंट्री हम करेंगे बाईस सात सौ बत्तीस के आसपास, यानी एवरेज के जितना नजदीक करेंगे उतना आपका रिस्क कम होगा, ठीक है।
ओके।
तो Option Trading में दो ही चीज होती है, एक तो होती है कि क्या लेना है, कॉल लेना है कि पुट लेना है, ठीक है, जिसका जिसका आंसर आपको मिलता है ये ये डेटा देख के, और इन तीनों का ये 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 तीनों डेटा देख के और एट द मनी का डेटा देख के।
जी। जी। जी।
और इसमें दूसरी चीज होती है कि कहाँ लेना है, तो उसके लिए उसका आंसर है हमें फ्यूचर्स की एवरेज के आसपास लेना है, करेक्ट।
जिसको सिंपल टर्म्स में सर वीवैप बोलेंगे हम लोग।
इसे वीवैप बोल लीजिए, या फिर मार्केट, अगर कई बार आपको वीवैप नहीं मिल रही है तो आप मार्केट की दस मिनट की एवरेज लगा लीजिए। भाई फ्यूचर बहुत सारे ट्रेडर को वीवैप कई बार क्वेश्चन आती है क्वेरी में कि सर हमें वीवैप कहाँ से मिलेगी, तो वीवैप हो सकता है कुछ सॉफ्टवेयर में आपको नहीं मिल रही है, तो आप मार्केट की दस मिनट की एवरेज लगा लीजिए।
हाँ, एवरेज ट्रेडेड प्राइस
दस मिनट की एवरेज भी आप अप्रोक्सीमेटली वीवैप से करीब करीब मैच हो जाएगी, दो चार पांच पॉइंट का फर्क पड़ेगा।
मैच होती है।
तो उस एवरेज के आसपास लेनी है, टेन मिनट मूविंग एवरेज लेना है, सिंपल मूविंग एवरेज लेना है, और सिंप्लीफाई करने के लिए, ठीक है।
जी। जी।
तो आपका दूसरा पॉइंट भी क्लियर हो गया। अब तीसरा पॉइंट बनता है कि स्टॉप लॉस क्या लें, तो अगर आप एवरेज पे ले रहे हैं तो आपका पच्चीस पॉइंट से ज्यादा स्टॉप लॉस नहीं होना चाहिए। और चौथा पॉइंट बनता है कि प्रॉफिट कहाँ बुक करें, तो तीस पैंतीस पॉइंट मिलता है तो प्रॉफिट बुक कर लें।
जी।
और ऑप्शन में है ही क्या, यही चार चीज ही है, क्या लें, कहाँ लें, क्या स्टॉप लॉस रखें और कितना प्रॉफिट खाएं।
हाँ। क्या टारगेट है?
इससे इससे ज्यादा कुछ है?
नहीं नहीं है तो इतना ही, इसी को एग्जीक्यूट करना है सर।
हाँ, इसी को एग्जीक्यूट करना है।
सर,
तो ये बड़ा सिंपल है। ऑप्शन में मुझे तो लगता है अभी जो वीकली ऑप्शंस आ गई है ना, इसमें अपॉर्चुनिटी ही अपॉर्चुनिटी है। पहले मंथली में इतने मूवमेंट कहाँ मिलती थी, अभी तो हर दिन कॉल पुट में बहुत अपॉर्चुनिटीज मिल रही है। आप लोग मेरे साथ अगर इन चीजों को प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उसका भी एक रास्ता है। लाइव मार्केट में आप मेरे साथ आकर चीजों को सीख सकते हैं।
मैं वही बता रहा था सर कि जैसे आपने बोला ना कि है तो सिर्फ चार ही चीज, बट ये चार चीज जैसे से आप इतने साल से कर रहे हैं तो आपको सिर्फ चार चीज लगती है, बट नॉर्मल लोगों के लिए ये पहाड़ है।
जी जी जी।
तो, अ, अगर मान लीजिए किसी को यही सब चीजें देखनी है कि आप लोग कैसे ये एनालाइज करते हैं, कैसे करते हैं, तो इसका भी कोई वे आउट है कि, अ, नॉर्मल व्यूअर्स भी जो, जो बेचारा अभी नया मार्केट में आया है तो वो अगर कोई कहीं से हेल्प लेना चाहे तो वो कहाँ से ले सकता है?
देखिए, उसके लिए मैं आपको बहुत, अ, एक अच्छा रास्ता बताता हूँ। और जो कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किए, जो रूल्स हैं, ये रूल्स हम लाइव मार्केट में प्रैक्टिस कर सकते हैं और हम सब साथ मिल के प्रैक्टिस कर सकते हैं।
जी।
अब रूल क्या है, एक तो रूल ये चार पांच रूल्स हैं, इसे आप चाहो तो नोट डाउन कर सकते हैं, वीडियो में ही है कि भाई trade after eleven thirty, identify trend with PCR data, enter calls near VWAP, at the money लेना है, तीस से चालीस पॉइंट प्रॉफिट खाना है और पच्चीस पॉइंट स्टॉप लॉस है।
जी। ji. जी।
यही मैंने अभी वीडियो में डिस्कस किया। अब इन चीजों को हम कैसे प्रैक्टिकली आप मेरे साथ जुड़ के इसको यूज कर सकते हैं, तो उसका एक क्या तरीका है, उसका तरीका है कि ये एक Telegram Channel है जिसे आप नोट कर सकते हैं।
जी सर।
इसमें ये index trading with CA Nitin Murarka, जिसमें कई
मैं ना इसका लिंक सर डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। रीजन बताता हूँ क्यों सर, फेक चैनल्स इतने हैं ना, मेरे खुद के इतने फेक चैनल्स हैं, आपके नाम से भी लाखों फेक चैनल्स होंगे और आप कितना भी रिमूव करवा लीजिए वो सर नए नए, अ, फेक चैनल्स रोज बन जा रहे हैं।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल बहुत
तो मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, ज्यादा अच्छा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल thank you, thank हाँ थैंक यू मनीष जी। और इसमें देखिए क्या दो लाख चार सौ सत्ताईस सब्सक्राइबर हैं। और बेसिकली इसमें हम क्या करते हैं, जो भी कॉन्सेप्ट या जो भी डेटा आता है उसे हम इसमें डिस्कस करते हैं और उसके बेसिस पे ट्रेडिंग करते हैं।
जी। जी।
जैसे मैं आपको दो तीन दिन का दिखाऊं, और इसमें हम वोटिंग भी करते हैं हर दिन। जैसे आप देखिए ये इसमें हिस्ट्री अवेलेबल है लास्ट दो सालों की, तो आप प्रीवियस जा करके हर दिन आप वोटिंग करके देख सकते हैं कि किस तरीके से लोगों ने प्रॉफिट बनाया।
जी।
जैसे मैं आपको दो तीन दिन की अभी दिखा देता हूं फटाफट इस वीडियो में। अभी हम हैं पांच अप्रैल को, पांच अप्रैल को आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कितने ट्रेडर्स ने वोट्स किया है। आ, हाँ, फाइव थाउजेंड लोगों ने वोट किया है और देखिए सिक्सटी थ्री परसेंट ने प्रॉफिट बनाया है।
ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड लोगों ने वोट किया है सर, तो काफी बड़ा सैंपल है।
ये आरबीआई की पॉलिसी वाले दिन है। I was trading today on RBI policy, calls and bullish and profitable.
Okay, okay. जी।
ठीक है, अब इसमें और भी हम नीचे देखते हैं कि और आ, किस तरीके से आ, जैसे ये आ, ये रूल्स हैं, कुछ जो मेरे टीवी में शोज आते हैं उनमें मैं क्या कॉल्स दे रहा हूँ, क्या व्यूज दे रहा हूँ, वो सब सब आपको इस चैनल में मिल जाते हैं। तो फिर ऐस, उससे फायदा क्या है कि आपको टीवी पे भी आ, आ, हर समय जाने की जरूरत नहीं है, आपको सारी की सारी चीजें यहाँ मिल रही हैं।
जी। जरूर।
कई बार स्टॉक्स में कुछ मूवमेंट समझ में आती है तो हम अपने रिसर्च को यहाँ पे शेयर कर देते हैं। जैसे ये देखिए, ये ये डेटा है कल का, यानी कल मार्केट में जो मूवमेंट आई थी ये कल का डेटा है।
ओके।
और कल का सवा दस बजे क्या पीसीआर दिख रहा है हमें?
जी।
पॉजिटिव 2.27 यानी पॉजिटिव पीसीआर है।
2.27 पॉजिटिव। जी।
तो हमें क्या करना है, कॉल लेकर के चलना है। और देखिए बाईस छः सौ पचास की कॉल बाई एक सौ पाँच पे हम लोगों ने रिकमेंड किया और ये 119 हो गई और उसके बाद ये 140 45 भी चली गई थी।
हाँ।
और फिर अगर आप वोट को देखेंगे तो ये वोटिंग हम लोगों ने कराई और वोट में देखिए बहुत ही अच्छा परसेंटेज आ रहा है।
जी। 73 एंड 27। जी सर, तो
और सबसे बड़ी बात है कि sixty one, sixty one hundred traders ने पार्टिसिपेट किया and this is a very good sample size, ये छोटा सैंपल साइज भी नहीं है।
पार्टिसिपेट किया।
और 73% ट्रेडर्स ने प्रॉफिट बनाया। और क्या है वोटिंग, क्या है, PCR data is positive from opening, 8 अप्रैल की बात हम कर रहे हैं।
जी। हम्म।
तो क्या है ये जो वोट है, जैसे जो नए viewer ज्वाइन करते हैं इस चैनल में, ये फ्री चैनल है, आप ज्वाइन कर सकते हैं और हर दिन मेरे साथ लाइव मार्केट में इस कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिस कर सकते हैं और हर दिन आप वोटिंग कर सकते हैं।
जी सर, कल की जी।
हम हर दिन वोट कराते हैं। अगर आप हिस्ट्री में जाके वोट्स देखना चाहते हैं तो आप जब नए ज्वाइन करेंगे तो आपको वोटिंग वहां पे करने का ऑप्शन आएगा, आप वोट करके खुद से देख सकते हैं कि हिस्टोरिकली ये किस तरीके से काम करती है।
जी। काम किया है।
तो उससे भी आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि एक तो हमारा व्यू या मनीष जी ने बोला कि नहीं ये अच्छा कॉन्सेप्ट है, एक छह सात हजार लोगों ने वोट करके आपको बताया कि ये कॉन्सेप्ट काम करता है, उनको प्रॉफिट आ रहा है, तो उससे आपको कॉन्फिडेंस लेवल में बहुत फर्क पड़ता है।
जी। जी जी सर, जी sir.
ठीक है, तो
in fact, in fact sir ये जो परसेंटेज भी है, ये परसेंटेज भी बस इसलिए है क्योंकि गाइडेंस जो है वो अगर सही डायरेक्शन में रहेगी तो परसेंटेज ऐसा पॉसिबल है, नहीं तो फिर वो सेबी वाला ही परसेंटेज आएगा सर जिसमें 89% लोग लॉस करते हैं।
बिल्कुल
तो वहां के कंपैरिजन यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो बहुत डिफरेंस आ गया।
बिल्कुल। अब देखिए इसमें सब कुछ सही है। एक, एक और चीज मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने दो अच्छी चीज दिखाई, तो एक जो आज हुआ वो भी मैं एक बार दिखाना चाहूंगा। आज के बारे में हम जिस, जिस दिन वीडियो बना रहे हैं, आज 9 तारीख है और आज के वीडियो, आज की हम वोटिंग देख लेते हैं किस तरीके से आज वोटिंग हुआ। आज क्या था, डेटा सुबह से पॉजिटिव था, सुबह से डेटा क्या था, पॉजिटिव था पीसीआर का 9 तारीख को। बट ये, और उस डेटा को देख के हम लोगों ने क्या किया, उस डेटा को देख के यहाँ पे देखिए, ये, ये आपको कुछ दिख रही होगी ट्रेड हम लोग के,
जी।
हाँ।
हाँ हाँ ट्रेड हमारा दिख रहा होगा, ये ये ट्रेड दिख रहा होगा, है ना, बारह बज के सोलह मिनट पे एटी फाइव पे लेना है, स्टॉप लॉस साठ का, टारगेट एक सौ तीस का, करेक्ट।
जी जी वीवैप के पास आया था उस समय। हाँ। जी जी सर।
और क्या हुआ, अब ये PCR Data की मैं ब्यूटी आपको दिखाता हूं। हमने ट्रेड ले लिया डेटा देख करके, और फिर आगे आगे हाँ, वन सेकेंड, ये हम्म मुझे ड्राइंग क्लियर करनी होगी, वन सेकेंड। हाँ
जी।
हाँ, फिर आगे ये देखिए एग्जिट बाई सात सौ call at C M P seventy two, eighty five में लेके हम लोगों ने सेवेंटी टू पे निकल गए, क्लोजिंग इसकी हुई है फोर्टी टू पे। We exit early because PCR turn negative, यानी यानी कि ये डेटा देखिए सुबह से पॉजिटिव था, पीसीआर का डेटा नेगेटिव हो गया तो हम लोग यहाँ पे अपनी कॉल से निकल गए।
हाँ।
यानी कि आपको रास्ता दिखाता है कि अगर आप गलत ट्रेड में भी हैं तो छोटा लॉस बुक करके आप भाग सकते हैं। यानी 85 में कॉल ऑप्शन हम लोगों ने ली और हम कितने में
जी सर, जी। क्योंकि यहाँ तेरह पॉइंट जो लॉस है सर कभी भी रिकवर हो जाएगा।
कभी भी रिकवर हो जाएगा। और फिर हमने वोटिंग कराई, आज की वोटिंग आप देखिए, अब हम लोगों ने क्या वोटिंग करी आज के लिए, और इसमें पार्टिसिपेट किए हैं करीब फिफ्टी नाइन हंड्रेड। बाईस सात सौ call buy at eighty five, we all exited as the PCR turn negative at the rate seventy two.
ऑलमोस्ट छह हजार। hmm. Ji.
Exit is better as the PCR turns negative. 52% लोगों ने बोला कि सर हम निकल गए सत्तर बहत्तर पे।
हाँ।
अब आप अगर रूल को फॉलो नहीं करेंगे तो 48% स्टिल होल्डिंग, उनको बड़ा लॉस हो गया। इसकी क्लोजिंग प्राइस है फोर्टी टू रुपीज और लोग निकल गए बहत्तर पे।
फोर्टी टू रुपीज जी सर।
ये जो छोटा लॉस हुआ 85 वाला, 85 से ये पंद्रह रुपया सत्रह रुपया तो आप कभी भी रिकवर कर लोगे, कुछ भी नहीं, ठीक है।
हाँ। नेक्स्ट ट्रेड में ही हो जाएगा सर, नेक्स्ट ट्रेड में
बट अगर हम स्टॉप लॉस फॉलो नहीं करेंगे तो ये मेरा और जो एक्स्ट्रा लग गया तीस रुपया, ये तो रिकवर ही नहीं होगा, करेक्ट।
रिकवर नहीं होगा।
तो बेसिकली मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि इस स्ट्रेटजी की एक्यूरेसी सत्तर परसेंट आएगी। अब जो तीस परसेंट नहीं आती है उसमें ये छोटे छोटे लॉस बुक करके आप निकल सकते हो। तो अब जब लॉस छोटा रहेगा तो प्रॉफिट आपको कभी भी आप रिकवर करके निकल सकते हो, ठीक है।
नेक्स्ट नेक्स्ट ट्रेड में ही हो जाएगा, बस वही है, सही है।
अभी क्या होता है गलती ट्रेडर्स के साथ कि वो उनके पास कोई मेथड प्रॉपर हो नहीं पाता है तो वो लॉस बड़ा बुक कर लेते हैं, प्रॉफिट छोटा बुक करते हैं। तो ये, ये जो सिनेरियो है, ये हम सिनेरियो इस मेथड से चेंज कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल में मेरे साथ जुड़े होते हैं तो लाइव मार्केट में मैं आपको ओवरऑल, मतलब पूरे महीने की बात करता हूँ, हर दिन तो प्रॉफिट नहीं हो सकता, बट आप ये मान के चलें कि महीने के अंत में आप, मुझे ऐसा लगता है कि आप नेगेटिव नहीं जाओगे अगर आप डिसिप्लिन से इस मेथड को फॉलो करोगे, या फिर जो अभी लॉस हो रहे हैं उससे आपके लॉस काफी हद तक कम हो जाएंगे, ये मैं कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकता हूँ।
क्योंकि सर जो रियल फॉल है, जैसे एक उन्नीस का ये अलर्ट है, जो रियल फॉल आया है ऐसा डेढ़ बजे के बाद आया है, अगर कोई चार्ट पे भी देखेगा तो रियल फॉल जो आया है डेढ़ के बाद आया है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ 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 हाँ
अच्छा, और उसके बाद 72 में आपने सोचा होगा कि थोड़ा बाउंस करे, 80 पे एग्जिट करे, तो वो 72 से सीधा 60 दिखाया होगा, फिर 50 दिखाया होगा।
हाँ। और डेटा में आप देखेंगे तो डेटा में और अर्ली सिग्नल हमें मिल गए थे। ये हम लोग हम लोगों ने जो एग्जिट किया वो किया करीब एक बज के उन्नीस मिनट के आसपास, बट आप अगर देखेंगे तो इसमें सिग्नल आपको बारह बज के पैंतालीस मिनट पे ही, बारह पचास पे आ गए थे एग्जिट के, पॉइंट नाइन टू आ रहा है, ठीक है।
जी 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 जी। कि पीसीआर नेगेटिव होने लग गया था।
तो अगर हम पीसीआर के नेगेटिव होते ही निकल जाते तो आप ये 85 वाली आपकी मुझे लगता है अस्सी बिरासी में ही निकल चुकी होती, तो आपको पांच सात पॉइंट का ही लॉस होता। बट वो ट्रेड देखते देखते, ट्रेड डिसीजन लेते लेते भाई इमोशनली हम लोग भी ट्रेडिंग में हो जाते हैं, बट हाँ ट्रेडिंग करते समय कई बार इमोशन भी आ जाता है कि चलो यहाँ पे थोड़ा देख लेते हैं, है ना, अगर पीसीआर और एक आध बार नेगेटिव होगा तो निकलेंगे, तो अगला बार फिर नेगेटिव हो गया तो फिर लास्ट में छोटा लॉस बुक करके निकल ली।
हाँ, वो लगता है ऐसा डिसीजन तो टाइम लगता है।
तो इस तरीके से बेसिकली मैं ये एग्जाम्पल देना चाह रहा था कि पीसीआर न केवल आपको राइट ट्रेड डायरेक्शन में रखता है, बल्कि आपको हर समय ये भी इंडिकेशन देता रहता है कि मैं ट्रेड में बना रहा हूँ, नहीं बना रहा हूँ, निकल जाऊं, क्या करूं।
डिसाइड भी।
तो इन सब को आप यूज करके इस चैनल में आप जब ज्वाइन कर लेते हैं तो ये सब सारी चीजें आप मेरे साथ लाइव मार्केट में कर सकते हैं, देख सकते हैं।
जी।
अब देखिए ये एक डेटा है, अब ये जैसे मान लीजिए कल एक्सपायरी है तो total O I at each strike है, तो आप देख पा रहे हैं इसमें कॉल में बाईस सात सौ पे बहुत ज्यादा ओपन इंटरेस्ट खड़ा हो गया है और बाईस छह सौ पे पुट है ये रेड वाली।
जी। जी।
तो कल की जो एक्सपायरी है वो थोड़ा टिल्टेड हो गई है, नीचे की तरफ टिल्ट कर रही है, यानी कि कॉल राइटर ज्यादा है, पुट राइटर्स 600 पे है, तो देखते हैं 600 का लेवल होल्ड कर सकता है।
जी। तो हाँ।
बट मोटा मोटी एक्सपायरी बाईस सात सौ से बाईस पाँच सौ के बीच में ही गिरेगी, क्योंकि बाईस पाँच सौ पे बहुत बड़ा सपोर्ट है, ये देख पा रहे होंगे, जो रेड कैंडल है ये पुट की।
जी। जी सर, हाँ, काफी बड़ी वॉल्यूम है सर, हाँ, ऑलमोस्ट एक करोड़ हुआ है।
हाँ, तो ये, ये है ना बाईस पाँच सौ से बाईस सात सौ के बीच में एक्सपायरी कटेगी। तो इसको देख करके आप बटरफ्लाइज भी कर सकते हैं। बटरफ्लाइज क्या होता है, हेज स्ट्रेटजीज होती है, तो अगर थोड़ा सा मार्केट में, हाँ, तो वो भी एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है इन डेटा को देख करके एक्सपायरी वाले दिन करने के लिए।
जी, स्ट्रैडल पे।
तो और बाकी तो लाइव मार्केट में जो डेटा बनेगा उससे फिर आपको पता चल जाएगा कि मार्केट किधर जाने वाली है।
जी।
तो इन सब चीजें, ये बहुत यूजफुल है। इस चीज को अगर आप लाइव मार्केट में इम्प्लीमेंट करेंगे तो आपको, मुझे ऐसा लगता है कि लॉस तो कम होंगे ही होंगे और प्रॉफिट की तरफ भी आप मूव कर सकते हैं।
जी, जैसे सर ने बताया ना, तो वही डिस्क्लेमर में मैं भी बता दूं कि सर ने जो चीज़ बताई कि प्रॉफिट की कोई गारंटी आपको नहीं दे सकता, बट हम कोशिश कर सकते हैं कि हमारा गाइडेंस ऐसा रहे कि जिससे आपके लॉसेज एटलीस्ट रिड्यूस हो जाएं। हम भी डेटा एनालाइज करते हैं, हमारा भी डेटा एनालिसिस रहता है, डेटा एनालिसिस के बेसिस पे हमने आपको गाइड किया है एंड उस बेसिस पे जो आउटकम आया, तो आउटकम पास्ट परफॉर्मेंस आपको दिख ही रहा था, जैसे सर ने अभी दिखाया। आप, मैं इस Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, आप चाहें तो खुद से जाके चेक कर लीजिएगा कि पहले भी वोटिंग जब हुई है तो क्या रिजल्ट रहा है। तो उससे क्या होगा, थोड़ा सा आपको भी क्लैरिटी समझ में आ जाएगी कि क्या चल रहा है। प्लस एक दो दिन आप खुद भी ऑब्जर्व करिएगा वहां पे बैठ के कि क्या चल रहा है, गाइडेंस कब आई, एटलीस्ट उसको as a guidance purpose use करिए। ट्रेडिंग करना नहीं करना वो आपका डिसीजन है, लेकिन एटलीस्ट अगर करना ही है तो गाइडेंस सही लेके रखिए, सो that क्या होगा कि आपको थोड़ा सा सही गाइडेंस मिले एंड टाइमली गाइडेंस मिले। वही गाइडेंस मैं मार्केट खत्म होने के बाद दूँ तो क्या फायदा, तो उससे बेटर है कि मार्केट आवर्स में वो गाइडेंस मिले। तो सर ने ये जो चीजें बताई हो तो काफी आपको हेल्प करेगी। और सर का जो चैनल है मैं उसका लिंक तो डिस्क्रिप्शन में छोड़ ही दूंगा। सर और कुछ ऐड करना चाहेंगे सर हमारे व्यूअर्स के लिए? अ,
देखिए क्या है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन एक साथ आपको कॉम्प्लेक्स बना देगी। मैंने बड़ा सिंपल, मतलब बहुत कॉम्प्लेक्स चीज को बहुत सिंपल तरीके से आपको बताया है।
जी
आप जो आज वीडियो में आप देख रहे हैं, इसे आप कम से कम हफ्ते दस दिन पेपर ट्रेडिंग करें, इसे समझें।
जी जी
हिस्ट जैसे आपने बताया कि हिस्ट्री के जो पोल्स हैं, जो वोट्स हैं, उसको आप जाके देखें।
जी
चैनल की हिस्ट्री आपको लास्ट डेढ़ दो साल की अवेलेबल है, पूरा पीछे जाकर के आप देख सकते हैं कि किस किस दिन ये डेटा काम किया, किस दिन नहीं किया। आप बैक टेस्ट कर सकते हो। तो फिर धीरे धीरे आप आ, कम लॉट से स्टार्ट कीजिए।
जी
बट मैं तो यही बोलना चाहूंगा कि ये one of the most powerful concept मुझे लास्ट पंद्रह बीस सालों की ट्रेडिंग करते हुए, जैसे मैं ऑप्शन में 2004 से हूँ, तो मुझे ये one of the most powerful concept मिले हैं।
जी
बाकी तो बहुत सारी चीजें आप यूज कर सकते हो, आप टेक्निकल एनालिसिस में भी यूज कर सकते हैं, बट ये ऐसा टूल है जो अदर इंडिकेटर के कंपैरिजन में इसकी एक्यूरेसी लेवल ज्यादा है, रिलायबिलिटी इसकी ज्यादा है। तो आप इसे एक बार ट्राई करके जरूर देखें।
जी
दस पंद्रह दिन कम से कम आप ट्राई करें। हो सकता है एक दो दिन आप ट्राई करें, आपको सक्सेस नहीं मिले, बट उससे ये नहीं समझ सकते हैं कि वो यूजफुल नहीं है। कम से कम आप पंद्रह दिन विश्वास करके इसको यूज करके देखें, आपको बिल्कुल फायदा मिलेगा।
जी जी। एंड जैसा सर ने बताया ना PCR Data के बारे में, बेसिकली क्या है PCR Data ना सारे technical analysis and fundamental analysis का आउटकम है। क्योंकि जो डेटा बनता है पीसीआर का वो ये सब के बाद ही बनता है। जो टेक्निकल एनालिस्ट भी हैं वो कॉल राइट कर रहे हैं अपने कुछ बेसिस पे ही, या पुट राइट कर रहे हैं तो टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे ही कि ऐसा हो सकता है। तो वही चीज है। तो सर थैंक यू हमारे चैनल पे आने के लिए एंड कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए। एंड होपफुली ये जो कंसेप्ट आपने क्लियर किया है काफी व्यूअर्स को उससे हेल्प मिलेगा। प्लस लाइव मार्केट में भी गाइडेंस काफी व्यूअर्स को मिल पाएगा आपके चैनल के थ्रू। तो उसके लिए वेरी वेरी थैंक यू, और उम्मीद है कि आप आगे भी हमारे चैनल पे आते रहेंगे।
बिल्कुल, थैंक यू मनीष जी। और मुझे पूरा उम्मीद है कि जो व्यूअर्स इस कॉन्सेप्ट को देखेंगे और वो जरूर इससे बेनिफिटेड होंगे और उनको एक स्टेप दो स्टेप क्या, मैं मुझे ऐसा लगता है कि Option Trading में वो चार पांच स्टेप ऊपर आ जाएंगे।
चलिए सर, वही उम्मीद है सर, हम कोशिश कर सकते हैं और होपफुली आगे और इसी तरह से हम लोग कोलैबोरेट करके कुछ वीडियोस और बनाएंगे। जी sir, thank you sir, thank you, नमस्कार सर।
जी थैंक यू, नमस्कार। नमस्कार।